नमस्कार, आप सुन रहे हैं news point पॉडकास्ट और आज के इस पॉडकास्ट में बात डॉक्टर उदित राज की। देश की राजधानी दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों गठबंधन में साथ मिलकर लोकसभा का चुनाव लड़ रही हैं, जिसमें चार सीटें आम आदमी पार्टी के पास हैं तो तीन सीटों पर कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं। लेकिन सवाल कांग्रेस के अंदर खाने से है और सवाल यह है कि Kanhaiya kumar, जिन्हें उत्तर पूर्वी दिल्ली से कांग्रेस ने अपना लोकसभा उम्मीदवार बनाया है, और पश्चिमी दिल्ली से डॉक्टर उदित राज को और चांदनी चौक से जेपी अग्रवाल को। जेपी अग्रवाल को लेकर के तो सब खुश हैं, सब रजामंद हैं, लेकिन Kanhaiya kumar और डॉक्टर उदित राज को लेकर कांग्रेस के अंदर खाने काफी विरोध हो रहा है। दिल्ली कांग्रेस में टिकट को लेकर चल रहा ये असंतोष प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी देखने को मिला। पार्टी कार्यालय परिसर में ही उत्तर पश्चिमी सीट से आए कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने उदित राज के खिलाफ खूब नारेबाजी की और इन कार्यकर्ताओं का कहना था कि पार्टी ने अच्छे प्रत्याशी को टिकट नहीं दिया। उनकी गाड़ी को घेरने की कोशिश भी की गई और इससे गुस्साए उदित राज ने कहा कि नारेबाजी करने और करवाने वाले नेताओं की वजह से ही कांग्रेस पिछले चुनाव में दिल्ली में चार प्रतिशत वोट पर सिमट गई थी। एक बड़ी बात उदित राज ने कही। और विरोध करने वाले पूर्व मंत्री राजकुमार चौहान और पूर्व विधायक सुरेंद्र कुमार के खिलाफ आला कमान से लिखित शिकायत भी की है। क्योंकि राजकुमार चौहान और सुरेंद्र कुमार ये दोनों पूर्व विधायक लोकसभा का टिकट मांग रहे थे इस सुरक्षित सीट से और दोनों को टिकट नहीं दिया, जबकि उदित राज जो 2014 से 19 तक बीजेपी के सांसद रहे और टिकट उनका जब बीजेपी का कट गया, हंसराज हंस को टिकट मिल गया, तो फिर वो चुनाव के दौरान ही बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए थे और अब कांग्रेस ने उत्तर पश्चिमी दिल्ली की जो संसदीय सीट है वहां से उन्हें टिकट दिया, जिसको लेकर दिल्ली की शीला दीक्षित सरकार में मंत्री रहे राजकुमार चौहान पूरी तरीके से मुखर हो गए हैं और विरोध कर रहे हैं। पार्टी सूत्र ये बताते हैं कि उदित राज के खिलाफ विरोध को देखते हुए जल्द ही राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात कर उन्हें सारी स्थिति से अवगत कराया जाएगा। उनसे आग्रह किया जाएगा कि इस उम्मीदवारी को लेकर पुनर्विचार करें। ये जो विरोध कर रहे नेताओं का कहना है। आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन के तहत दिल्ली की सात लोकसभा सीटों में से कांग्रेस के हिस्से तीन में से दो सीटों पर प्रत्याशियों को लेकर पार्टी के अंदर घमासान है। इसके बीच सोमवार इन्हीं तमाम विरोध के बीच सोमवार को कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपने तीनों प्रत्याशियों का परिचय कराया, जहां प्रत्याशियों ने लोकसभा चुनाव को लेकर अपनी प्राथमिकताएं भी बताईं। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली ने तीनों पार्टी प्रत्याशियों का परिचय कराया और उन्होंने कहा कि पिछले दस सालों से बीजेपी के कुशासन और गलत नीतियों के चलते दिल्ली सहित पूरे देश की जनता त्रस्त है।
बीजेपी शासन में देश में 45 सालों से बेरोजगारी का रिकॉर्ड टूट गया है। देश की राजधानी में बीजेपी के सांसदों ने कोई काम नहीं किया और ऐसे में कांग्रेस के तीनों लोकसभा उम्मीदवार इस बार जीत हासिल करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में तीनों प्रत्याशियों के साथ चुनाव प्रबंधन समिति के अध्यक्ष सुभाष चोपड़ा, वरिष्ठ नेता जितेंद्र कोचर, अनिल भारद्वाज, अनुज आत्रेय भी मौजूद रहे। और चांदनी चौक से पार्टी के उम्मीदवार जेपी अग्रवाल ने कहा कि आठवीं बार चांदनी चौक से वो चुनाव लड़ रहे हैं। सामाजिक कार्यकर्ता होने के साथ साथ चांदनी चौक क्षेत्र के मतदाता भी हैं। चांदनी चौक दिल्ली का दिल है और यहाँ रहने वाला हर व्यक्ति, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, मध्यम वर्ग का हो, रेहड़ी पटरी वाला हो, मजदूर हो, व्यापारी, दुकानदार और स्थानीय निवासियों के साथ उनके घरेलू संबंध हैं। लोकसभा चुनाव जीतने के बाद वो यहाँ के हर वर्ग की समस्याओं को संसद में उठाएंगे। तो उत्तर पूर्वी दिल्ली से उम्मीदवार Kanhaiya kumar ने कहा कि हम केंद्र में सरकार बनाने के बाद दिल्ली की सातों सीटों पर सकारात्मक एजेंडे के लिए काम करेंगे। शिक्षित युवा महिलाओं को एक लाख रुपए वार्षिक दिया जाएगा। मनरेगा के अनुरूप शहरों में युवाओं को रोजगार दिया जाएगा। महिलाओं की सुरक्षा, किसानों के अधिकारों और श्रमिक वर्ग के हितों को सुरक्षित बनाने के लिए कानून बनाए जाएंगे। दस सालों में जनता के लिए बीजेपी ने कुछ नहीं किया, ये बात उन्होंने कही। करावल नगर में ट्रैफिक व्यवस्था ध्वस्त है, इस बात का जिक्र Kanhaiya kumar ने किया। सड़कों की हालत बहुत खराब है, विकास का कोई काम नहीं हुआ और हम हर वर्ग समुदाय के अधिकारों को सुरक्षित रखने के लिए काम करेंगे। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उदित राज के चेहरे पर वो नूर नहीं था जो जेपी अग्रवाल के चेहरे पर था। बाहर भी जब वो आए तो वो काफ़ी गुस्से में थे। पूर्व मंत्री राजकुमार चौहान और पूर्व विधायक सुरेंद्र कुमार के कार्यकर्ताओं के समर्थकों का जो विरोध था वो अंदर ही अंदर डॉक्टर उदित राज को बेचैन किए हुए है, क्योंकि उदित राज को दिल्ली की उत्तर पश्चिमी संसदीय सीट से ही चुनाव लड़ना है और सभी को साथ लेकर चलना है। सुनते रहिए news point पॉडकास्ट, आपकी आवाज़।